फाइनली दिवाली सेल भी लाइव हो चुकी है और ये सीज़न की लास्ट सेल है, तो ज़रूर ध्यान में रखना अगर आपने कोई भी फ़ोन या कोई भी गैजेट ख़रीदना है, ये सेल आपके लिए फाइनल सेल की तरह एक्ट करने वाली, क्योंकि इसके बाद जो एक अच्छी सेल आएगी वो सिर्फ रिपब्लिक डे सेल होती है। तो टीवी लेना है, चाहे फ़ोन लेना है, चाहे कुछ भी लेना हो, अगली सेल जो आने वाली है वो इससे ऊपर वाली ही होंगी, इससे नीचे नहीं होंगी। बिग बिलियन डेज़ के लेवल की सेल हमेशा दिवाली सेल होती है या उसके आसपास की होती है, और इस बार तो दिवाली सेल ने मज़े कर दिए हैं काफ़ी सारी चीज़ों में, स्पेशली iPhone 15 में जो मैं ऑलरेडी रात को ही वीडियो बना चुका था, वो आपको 51,000 रुपीज़ का इफेक्टिवली पड़ रहा है, जो कि एक क्रेजी डिस्काउंट है। चैनल पे नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करना, क्योंकि ऐसी वीडियोस लगातार आती रहती हैं और आपका फ़ायदा कराती रहती है। आने वाली वीडियोस के अंदर हम बेस्ट पावर बैंक्स के बारे में बात करेंगे और भी बेटर चीज़ों के बारे में बात करेंगे, जो भी अगर आप एक iPhone लेना चाहते हैं या फिर कोई भी एक अच्छा स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, हम उस पर फोकस करने वाले हैं। मैंने इस सेल के अंदर सैमसंग का टीवी लिया था, पिछले साल भी लिया था सैमसंग का 55 इंच का टीवी, तो उसकी वीडियोज़ भी देखेंगे तो आपका डेफिनेटली फ़ायदा हो सकता है। तो देखो यार, आज जो इस वीडियो में बात करने वाले हैं ना, उससे आगे बढ़ने से पहले बोलूँगा एक बार ना टेलीग्राम भी फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ loot deals ऑलरेडी चल रही हैं क्रेजी, मतलब आपका डेफिनेटली फ़ायदा हो जाएगा उससे, उस लूट डील से, ठीक है। तो यार सबसे पहले हम Flipkart खोल के देखें तो इस समय करंटली आपको 51,000 रुपीज़ का पड़ रहा है आपका iPhone 15, तो वो अच्छा ऑफर है अगर आपको ख़रीदना है या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स ख़रीदने है। इसके अलावा अच्छा फ़ोन क्या है, S23 आप ख़रीद सकते हैं इस प्राइस में, वो भी एक बहुत अच्छा प्राइसिंग पे आया हुआ है, 38,000 का ही मिल रहा है। कुछ भी प्राइस डिक्रीज़ नहीं हुआ, ये काफ़ी टाइम से सेम ही प्राइस चल रहा है नो डाउट, बट जो ये प्राइस है ना ये बढ़ जाने वाला है बहुत जल्दी, और ये अच्छा फ़ोन है इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज के अंदर। यार लोगों के दिमाग में अब बड़ा क्वेश्चन ये रह गया है फिर से लास्ट एंड फाइनल टाइम कि यार देखो S23 Ultra भी एक लोगों के दिमाग में अटक रहा है, S23 Ultra ले या 15 Plus ले, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है लोगों के दिमाग में। तो S23 Ultra को अगर मैं यहाँ देखूँ ना तो मेरे को Amazon पे मिल रहा है वो सेवेंटी फाइव ट्रिपल नाइन का, और उसमें मिल रहा है चार हज़ार रुपये का cashback on Amazon I C I C I bank, तो उससे आपको पड़ेगा 72,000 रुपीज़ का ऑलमोस्ट, ठीक है। तो 72,000 रुपीज़ में ये मिल रहा है, और आपको जो 15 Plus मिल रहा है ना यहाँ पे 15 Plus का जो प्राइसिंग यहाँ मैं देख रहा हूँ आपके Flipkart पे, वो यहाँ पे मुझे देखने को मिल रही है आ, आपकी लगभग लगभग सिक्सटी फाइव ट्रिपल नाइन, और after all card discount sixty one triple nine one twenty eight का। बट टू फिफ्टी सिक्स से बात करेंगे क्योंकि एकदम उसका भी टू फिफ्टी सिक्स ही मिल रहा है हमें, तो ताकि सेम कंपैरिजन हो सके। तो टू फिफ्टी सिक्स यहाँ पे करंटली अगर मैं देखूँ, आ, मुझे कौन से वाले मोबाइल का मिल रहा है कलर, यहाँ कलर स्टॉक में ही पता नहीं क्यों मुझे आधे से ज़्यादा नहीं दिख रहे हैं, but seventy five triple nine price है, तो सेवेंटी थाउजेंड के आसपास to fifty six G B वाला प्राइस आपका लगभग कॉस्ट करता है इसका जो है 15 Plus का। तो यार मेरी रिकमेंडेशन तो यही है कि यार देखो S23 Ultra एक अल्ट्रा लेवल का फ़ोन है, आपको one twenty hertz refresh rate मिलता है, स्नैपड्रैगन का बहुत बढ़िया प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। प्रोसेसिंग पावर की बात करें तो iPhone स्लाइटली यहाँ अबव है, बट ऑलमोस्ट हर मामले में S23 Ultra एक अल्ट्रा फ़ोन है लिटरली। आपको इसके अंदर एस पेन भी देखने को मिलने वाला है, कर्व डिस्प्ले देखने को मिलेगी, फ्लैगशिप एक्सपीरियंस मिलेगा, प्योर फ्लैगशिप एक्सपीरियंस मिलेगा इसके अंदर, क्योंकि बहुत ही ब्यूटीफुल डिस्प्ले है विद पंच होल। तो मेरी रिकमेंडेशन तो यही है कि अगर आप इतने पैसे लगा रहे हो, अब सैमसंग ने पैराडाइम शिफ्ट कर लिया है अपनी टुवर्ड्स, क्योंकि अब फ़ोन अच्छे हैं और बढ़िया चीज़ें मिल रही हैं और पर्टिकुलरली बहुत अच्छे प्राइस पे देखने को मिल रही है। और मैं थोड़ा सा अब बड़ा कंफ्यूज हूँ कि सैमसंग अगले साल मैंने सुनने में आया कि सिर्फ एक्सिनोस पे जा रहा है, तो मुझे बड़ा एप्रीहेंसिव हो रहा है कि यार ये बेस्ट मौका था सैमसंग के लिए कैप्चर करने का, क्योंकि इस सेल में दिखता है बहुत क्लियर कि लोग S23 और S23 Ultra के लिए ज़्यादा अच्छा फील कर रहे हैं कंपेयर टू iPhone 15 के लिए, क्योंकि देखो एक तो एआई भी देखने को नहीं मिल रहा है, ऊपर से फीचर वाइज इनोवेशन वाइज बहुत लैक कर रहा है, कुछ भी एज सच नया यहाँ पे 14, 15, 16 में बहुत ड्रास्टिकली चेंज कुछ नहीं हुआ है, तो वो एक बहुत बड़ी बात है। और 16 में तो स्पेशली सिर्फ एक कैप्चर बटन आया है जो भी लोगों को एक्सीडेंटल टचेस की वजह से और परेशान कर रहा है। तो यार मेरे को यही लगता है कि यार आप S23 Ultra consider कर सकते हो और ये लास्ट मौका है इस सेल के प्राइस पे अचीव करने के लिए। अदरवाइज़ तो S23 Ultra जब नेक्स्ट आएगा ना डिस्काउंट के अंदर, मान लो आता भी है रिपब्लिक डे सेल में, उस समय S25 आ जाएगा, तो वो ऑटोमेटिकली यार थोड़ा सा माइंड सेट हो जाता है कि यार दो जनरेशन पुराना हो चुका है या थॉट्स ऐसे आने लग जाते हैं। बट देखो करंट को देखते हुए और पावर को देखते हुए तब भी ये पीछे नहीं हट रहा होगा, आज भी नहीं हट रहा है। तो मेरी रिकमेंडेशन तो आपको यही है और ये लास्ट मौका है तो प्लीज़ उठा लो मौका, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट मौका आपको सीधा रिपब्लिक डे या फिर समर सेल में देखने को मिलने वाला है। तीन महीने कम से कम आपको वेट करना पड़ेगा अगर आपको इस प्राइस में ख़रीदना है तो। 16 सीरीज़ ख़रीदना चाहते हो तो बिल्कुल मत ख़रीदना, क्योंकि वो आपको बाद में ही लेने में फ़ायदा है। आप रिपब्लिक डे में कंसिडर कर सकते हो सिक्सटी थाउजेंड के आसपास, अदरवाइज़ अभी तो बिल्कुल भी लेना सही नहीं होगा। ऐसी और वीडियोज़ के लिए चैनल सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।